हेलो फ्रेंड्स, आजकल खान पान सही ना होने के कारण शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, शरीर में खून की कमी हो जाती है, शरीर में थकान और कमजोरी रहती है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे hemfer syrup के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे यह सिरप क्या होती है, इस सिरप को कब और कैसे और किन किन समस्याओं में इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं, इसके कंपोजिशन के बारे में, इसके फ़ायदे और नुकसान के बारे में कंप्लीट जानकारी के लिए पूरा वीडियो ज़रूर देखें। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं hemfer syrup के बारे में। दोस्तों इस सिरप को अल्केम कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है और दोस्तों 225 ml सिरप आपको फार्मेसी पे एक सौ सत्तर रुपये तक आपको मिल जाएगी। और दोस्तों इसके कंपोजिशन में इसमें iron, folic acid, cyanocobalamin, zinc sulphate, biotin, दोस्तों ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं जो कि दोस्तों एक साथ मिलकर शरीर में काम करती हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके बेनिफिट्स के बारे में, यानी इसके फ़ायदे के बारे में। दोस्तों जब शरीर में न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है, यानी कि जब शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, उस कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं, जो कि दोस्तों यह सिरप जो होती है पोषक तत्वों की पूर्ति करने में काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होती है। और दोस्तों अगर शरीर में खून की कमी हो गई है, उस कंडीशन में यह सिरप जो होती है खून की पूर्ति करने में फ़ायदेमंद होती है। और दोस्तों अगर आपको थकान और कमज़ोरी रहती है, दोस्तों उस कंडीशन में यह सिरप जो होती है थकान और कमज़ोरी को दूर करती है। इसके साथ साथ दुबले पतले शरीर को मोटा करने में काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होती है। और दोस्तों पिचके गाल को भरने में काफ़ी ज़्यादा मददगार होती है। और दोस्तों अगर आपको भूख नहीं लगती है, आपका वज़न नहीं बढ़ता है, आपका खाया पिया आपके शरीर में नहीं लगता है, उस कंडीशन में यह जो सिरप होती है आपके भूख को बढ़ाएगी, इसके साथ साथ आपके वज़न को बढ़ाएगी, आपका खाया पिया आपके शरीर में लगाएगी। और दोस्तों अगर आपके शरीर में आयरन की कमी हो गई है, फोलिक एसिड की कमी हो गई है, साइनोकोबालामिन की कमी हो गई है, जिंक की कमी हो गई है, दोस्तों उस कंडीशन में यह सिरप जो होती है इन सभी को पूर्ति करने में काफ़ी ज़्यादा मददगार होती है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, यानी इसके खुराक के बारे में। दोस्तों इस सिरप का इस्तेमाल अडल्ट में, यानी कि जिनकी उम्र 18 साल के ऊपर है, उस कंडीशन में 10 एम एल सुबह और 10 एम एल शाम को खाना खाने के बाद इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों इस सिरप का इस्तेमाल बच्चों में भी करते हैं। दोस्तों बच्चों में इस सिरप का इस्तेमाल 5 एम एल सुबह और 5 एम एल शाम को खाना खाने के बाद इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप दोस्तों वीडियो के लास्ट में हम जान लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, यानी इससे होने वाले दुष्प्रभाव के बारे में। दोस्तों इस सिरप से आपको मतली हो सकती है, आपके पेट में दर्द हो सकता है, आपको कब्ज हो सकती है, आपको दस्त भी हो सकते हैं। दोस्तों अगर इसमें से या फिर इसके अलावा कोई भी साइड इफेक्ट दिख रहे हैं, फर्दर इस सिरप का इस्तेमाल ना करें और अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। दोस्तों मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी हमारे वीडियो को लाइक करें और लाइक करने के साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you so much.